मुझे नहीं पता था कि डॉल्फिन जैसे इतनी क्यूट फिश इतनी हखावी भी हो सकती है जैसे कि जो डॉल्फिन होती है वो दूसरा का मज़े लेने के लिए उनको मार भी देती है जैसे कि मास्टों पॉर्पेस फिश साइन्टिस्ट भी पतानी लगा पाए कि आखरकार जब डॉल्फिन पॉर्पेस फिश को खाती ही नहीं है तो उसको मारती क्यों है और हाँ डॉल्फिन जो नशा भी करती है जो डॉल्फिन अब उन्हें पॉफर फिश मिल जाए तो सबसे पहले तो वो उसके साथ फुटबॉल खेलती है और फिर वो उसे थोड़ा से चबाती है उसके बाद थूख देती है जिसके वीजिसे इनके अंदर थोड़ा बहुत जहर चला जाता है और यह थोड़ा बहुत नशे में जूल जाती है जो मेल लॉल्फिन होती है वो कई बार फीमेल लॉल्फिन से साथ बत्तमीजी करते है जिसके बाद जो फीमेल लॉल्फिन है वो कुछ ऐसा करती है